तो हम स्टार्ट कर रहे हैं नोड सेटअप से। नोड सेटअप करने के लिए सबसे पहले आपको nodejs.org पे जाना होगा। यहाँ पे आपको नोड का वेबसाइट दिखेगा, इसमें आपको ये डाउनलोड करने के लिए कुछ ऑप्शन देगा आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से। इसमें आपको LTS version install करना है। करंटली यहाँ पे मुझे ये LTS version दिख रहा है, ये लॉन्ग टाइम सपोर्ट होता है, ये ज़्यादा स्टेबल वर्जन होता है। इसको आप डाउनलोड करें और उसके बाद डबल क्लिक करके इंस्टॉल करें। पूरा प्रोसेस जब कंप्लीट हो जाएगा इंस्टॉलेशन का, उसके बाद इसको चेक करने के लिए आप टर्मिनल पे कमांड रन कर सकते हैं नोड माइनस we. तो ये आपको नोड का एक वर्जन दिखा देगा जो भी आपके पास इंस्टॉल हुआ है। अगर ये कमांड रन नहीं करता तो कोई प्रॉब्लम है, आपको री इंस्टॉल करनी पड़ेंगी चीजें। एक और तरीका है नोड को चेक भी करने का, और नोड में हम देख सकते हैं कि एक इनबिल्ट इंटरप्रेटर भी आता है। जब आप टर्मिनल में नोड कमांड डाल देते हैं तो एक नोड का इंटरप्रेटर चालू हो जाता है। जावास्क्रिप्ट इंटरप्रेटर ही है। इसमें अगर आप जावास्क्रिप्ट कोड लिखते हो तो वो एक एक करके रिटर्न होने लग जाएगा। तो जैसे मैं ए डिक्लेयर करता हूँ, उसको रिटर्न करता हूँ तो ए इज फाइव आ रहा है, और यहाँ पे वेर बी थ्री लिख रहा हूँ तो शुरू में अनडिफाइंड आ रही है कुछ चीजें, वो इसलिए क्योंकि वो स्टेटमेंट कुछ भी रिटर्न नहीं कर रहा है। और अगर आप ए प्लस बी ऐसा कुछ लिखते हो तो वो चीज क्या रिटर्न कर रही है। तो ये एक टर्मिनल ऐसा बिहेव कर रहा है जैसा कंसोल लॉग आपका बिहेव करता है। ये Node REPL इस इंटरफेस को बोलते हैं, एक तरह से नोड का कमांड लाइन इंटरफेस है ये। तो इसको आप अपने एक्सपेरिमेंटल चीज़ों के लिए यूज़ कर सकते हो। डायरेक्टली इसका कोई खास यूज़ नहीं होगा, पर कई बार एनवायरनमेंट को चेक करने के लिए या कुछ सिंपल चीज़ों को ट्राई आउट करने के लिए नोड पे आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो अब हम देखेंगे एक नोड प्रोजेक्ट हम कैसे सेटअप करें। नोड प्रोजेक्ट के लिए सबसे पहले आपको npm init minus y put करना होता है। इससे एक डिफॉल्ट Package.json जनरेट हो जाता है। तो Package.json एक ऐसी फाइल है जिसमें आपको कुछ एक जेसन फॉर्मेट में कुछ कॉन्फ़िगरेशन मिलेगी जो आपके प्रोजेक्ट के बारे में ही होगी। तो इसमें आपको दिखेगा आपका प्रोजेक्ट का नेम, जो इनिशियल वर्जन है, डिस्क्रिप्शन जो आप चेंज कर सकते हो अपने प्रोजेक्ट के बारे में कुछ डिस्क्रिप्शन, मेन स्क्रिप्ट जो आप चलेगी मतलब मेन जावास्क्रिप्ट फाइल जिससे आपका सर्वर या आपका कोड स्टार्ट होता है नोड में, कुछ स्क्रिप्ट्स जो आप डिफाइन कर सकते हो। सपोज आप कुछ कमांड डिफाइन कर सकते हो जिससे आपका सर्वर रन होता है, वो आप NPM Scripts बोलते हैं, वो यहाँ डिफाइन कर सकते हो। कुछ कीवर्ड्स जो आप चाहते हो अपने प्रोजेक्ट के बारे में ताकि आप गिटहब या NPM रेपो पे उसको सर्च कर सको। आप क्रिएटर हो, आप ऑथर की कुछ डिटेल, नेम या ईमेल यहाँ पे शेयर कर सकते हो। और लाइसेंस, किस तरह का प्रोजेक्ट आपका ये है, कौन सा लाइसेंस आप शेयर कर रहे हो, इसको ओपन रख रहे हो या एक क्लोज लाइसेंस है, वो यहाँ आप लिख सकते हो। नॉर्मल बूटस्ट्रैप लाइब्रेरी का Package.json हम देखते हैं तो यहाँ देख रहे हो नेम लिखा हुआ है और डिस्क्रिप्शन में भी काफी चीजें लिखी हुई हैं उसके बारे में। उसके अलावा कीवर्ड्स हैं कि ये इस इस तरह के कीवर्ड्स में ये फ्रेमवर्क सर्चेबल हो जाए, इसके ऑथर्स और होम पेज के बारे में लिखा हुआ है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आप जेसन में लिख सकते हो। केवल ये डिस्क्रिप्टिव इन्फॉर्मेशन के लिए ये नहीं है, इसके अलावा इसमें डिपेंडेंसीज भी आ जाएंगी, जिसमें डिपेंडेंसीज या डेवलपर डिपेंडेंसीज होती हैं। तो यानी कौन कौन सी लाइब्रेरीज पे ये प्रोजेक्ट चलता है वो सब भी यहाँ डिफाइंड होता है। तो हम ये सब आगे देखेंगे जब हम एक प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे।
तो सबसे पहले हम npm init minus y करेंगे, उससे एक Package.json फाइल क्रिएट हो जाएगी विद सम डिफॉल्ट ऑप्शंस। उसके बाद में आप इस Package.json को ढूंढ भी सकते हो, ये आपके फोल्डर में बन जाएगी जहां पे कमांड रन कर रहे हो। अब वहां पे आप node index JS डाल के एक डिफॉल्ट आपका जो भी, अगर सपोज आपने इंडेक्स जेएस फाइल बना ली है तो उसको रन करके देख सकते हो। अगर आपने ये फाइल नहीं बनाई है तो आपको मैनुअली ये इंडेक्स जेएस फाइल यहाँ रन करनी होगी। तो इस तरह से आप एक तरह से नोड का प्रोग्राम चला पाते हो, नोड और फिर फाइल का नाम देके। सपोज आप ये नहीं करना चाहते हो और आप NPM Scripts लिखना चाहते हो इसके लिए, तो आप NPM स्क्रिप्ट सेक्शन में जो Package.json में आपको मिलेगा वहां पे एक स्टार्ट स्क्रिप्ट लिख सकते हो जिसमें आप node index JS command लिख सकते हो। तो अब जब भी आपको आपका सर्वर या नोड प्रोग्राम रन करना होगा तो आप npm start run कर सकते हो। इससे आपकी स्क्रिप्ट या सर्वर रन हो जाएगा। और मोस्ट प्रोजेक्ट्स में जैसे आपने रिएक्ट देखा है तो उसमें भी npm start से ही ये चीजें चलती हैं। वो बेसिकली उसको किसी फाइल को पॉइंट कर रहा है जो कि नोड environment में चल रही है। नेक्स्ट हम कुछ डिपेंडेंसीज यानी लाइब्रेरी इंस्टॉल करेंगे अपने प्रोजेक्ट में। अब हम npm install bootstrap कर रहे हैं तो इससे बूटस्ट्रैप फ्रेमवर्क इंस्टॉल हो जाएगा। तो फ्रंट एंड का कुछ बना रहे हैं तो ये बना सकते हैं, अगर बैक एंड में बूटस्ट्रैप नहीं चाहिए तो कुछ और इंस्टॉल कर सकते हैं। ये सारी डिपेंडेंसीज नोड मॉड्यूल्स करके एक डायरेक्टरी में आपको दिखाई देंगी, वहां पे ये बन जाएंगी, उसको बाद में आप यूज कर सकते हैं। Package.json में आप देखेंगे जैसे ही आप कुछ इंस्टॉल करते हो तो वो डिपेंडेंसी यहाँ पे दिखाई देगी उसके वर्जन नंबर के साथ। तो ये डिपेंडेंसीज की लिस्ट काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सपोज अगर आपके पास केवल Package.json है और कोड है और आपके पास नोड मॉड्यूल्स फोल्डर नहीं भी है, जनरली नोड मॉड्यूल्स कोई शेयर नहीं करता है ओपनली बिकॉज इसका वर्जन चेंज होता रहता है लाइब्रेरीज का, और आप चाहोगे कि आप हमेशा अपनी लाइब्रेरीज अपडेट कर पाए डिफरेंट डिफरेंट सिस्टम के हिसाब से, तो आप केवल Package.json पर रिलाई करते हो और सारी डिपेंडेंसीज को इंस्टॉल करने के लिए आप npm install run करते हो। इससे क्या होता है कि सारी डिपेंडेंसी Package.json में जो भी लिखी हुई है डिपेंडेंसी सेक्शन के अंदर वो इंस्टॉल हो जाती है। तो ये कमांड काफी टाइम ले सकता है। जब भी आप किसी का प्रोजेक्ट गिटहब या कहीं से आप क्लोन कर रहे हो या किसी ने आपको अपना प्रोजेक्ट शेयर किया है तो आप नोड मॉड्यूल्स फोल्डर नहीं उसमें देखोगे। अगर आप देख भी रहे हो तो जनरली उसको आप डिलीट करके आपको npm install run करना चाहिए, उससे वो सारी डिपेंडेंसीज वापस इंस्टॉल हो जाएंगी और आपका प्रोजेक्ट रन हो जाएगा। तो कहाँ पे ये सारी npm फाइल्स या प्रोजेक्ट्स हैं, ओपनली npm की एक साइट है, उस पर जाके आप कोई भी तरह का ऐसा लाइब्रेरी या प्लगइन सर्च कर सकते हैं। उस पर दिए हुए कमेंट्स और स्टार से आपको पता लगेगा कि वो कितनी पॉपुलर है और क्या उसको यूज करना चाहिए, क्या वो स्टेबल लाइब्रेरी है। तो npmjs.com ये एक तरह की बहुत बड़ी रिपोजिटरी है, kind of world's largest repository है इस तरह की, और यहाँ पे आपको इस तरह के जावास्क्रिप्ट या नोड के लाइब्रेरीज मिल जाएंगे, यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं। इस एग्जाम्पल में हम एक बैकएंड फोल्डर ले रहे हैं। बैकएंड फोल्डर से हम एक नया नोड प्रोजेक्ट सेटअप करेंगे। तो मैं VS Code में इसको ओपन कर लेता हूं। तो एक नया वर्क स्पेस लोड हो गया है। यहाँ बैकएंड साइड में दिखाई दे रहा है आपको कि एम्प्टी फोल्डर है। इसमें मैं एक फाइल क्रिएट करता हूं और सबसे पहले मैं इसका नाम देता हूं index.js।
तो ये वो मेन फाइल होगी जिससे आपका सर्वर या नोड का फर्स्ट प्रोग्राम रन होगा। तो अभी इस फाइल में हम कुछ नहीं लिखते हैं और सबसे पहले हम एक नोड का environment सेटअप करते हैं। तो सबसे पहले आपको मूव होना होगा इस पर्टिकुलर फोल्डर में। तो आप चेक कर सकते हो आप किस फोल्डर में हो। तो मैं बैकएंड फोल्डर में एंटर हो रहा हूँ। अब मैं इसके अंदर कुछ कमांड्स पुट करूंगा। तो सबसे पहले आप npm environment सेट करोगे। तो यहाँ index.js ls में हमको दिखाई दे रही है। तो मैं npm कमांड रन करूंगा। इसके लिए आपको लिखना है npm init। अब आप इस कमांड को रन करोगे तो ये आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछेगा जो आप प्रोजेक्ट से रिलेटेड होंगे, जैसे कि आपके पैकेज या प्रोजेक्ट का क्या नाम है। तो बाय डिफॉल्ट वो फोल्डर का नाम ही रख देगा अगर आप एंटर करते हो तो, अदरवाइज आप खुद से भी नाम दे सकते हो। तो यहाँ पे ये अपर केस एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, तो लोअर केस में मैं नोड प्रोजेक्ट लिख दूंगा। तो फर्स्ट नोड प्रोजेक्ट मैंने इसका नाम लिखा है। फिर मैं इसका वर्जन नंबर और ये सब दे सकता हूँ। अभी के लिए मैं सब कुछ डिफॉल्ट रख रहा हूँ, तो मैं एंटर कर देता हूँ। फिर यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन दे सकते हो प्रोजेक्ट का, जो कि मोस्टली कहीं रेपो पे आप अपलोड करोगे तो दिखाई देगा। एंट्री पॉइंट अभी इंडेक्स जेएस ही है हमारा, तो हम उसको डिफॉल्ट छोड़ देंगे, तो मैं एंटर कर दूंगा। टेस्ट कमांड्स अभी हम कुछ नहीं दे रहे। गिट रिपोजिटरी भी अभी हमने बनाई नहीं है। कीवर्ड्स आप दे सकते हो, ये बाद में कहीं रेपोजिटरी में सर्च करने के काम आएंगे आपके प्रोजेक्ट को। तो नोड एक्सप्रेस ऑथर में आप अपना नाम दे सकते हो, जो भी आप प्रोजेक्ट के ऑथर हो या ऑथर्स हैं। लाइसेंस आप प्रोवाइड कर सकते हो। अभी मैं MIT लाइसेंस लिख देता हूँ और फिर आप यस कर सकते हो लास्ट में। तो इस पूरे प्रोसेस से एक पैकेज जेसन क्रिएट हो जाएगा जैसा ऊपर दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पैकेज जेसन क्रिएट हो गया है। अब इस पैकेज जेसन के होने से अब आप यहाँ पे NPM की इंस्टॉल कमांड्स यूज कर सकते हो। तो इस पैकेज जेसन में आप देखोगे कि name, version, description, main file, script, keywords, author, license, ये सब चीजें आपको दिखाई दे रही हैं। यहाँ पे ये सारा डिस्क्रिप्शन है, बाद में भी आप चेंज कर सकते हो। इसके अलावा जब भी आप कुछ नया लाइब्रेरी इंस्टॉल करोगे वो यहाँ पे डिपेंडेंसीज की तरह दिखाई देगा। तो पैकेज जेसन फाइल एक तरह से वो मेन फाइल है जो आप ढूंढते हो किसी भी प्रोजेक्ट में, ये समझने के लिए कि वो प्रोजेक्ट का क्या स्ट्रक्चर है, वो प्रोजेक्ट का रूट पाथ कहाँ पे है, रूट फोल्डर कहाँ पे है। तो उससे उसी फोल्डर में आपको मोस्टली सारी कमांड्स पुट करनी होती हैं। तो मैं यहाँ कंसोल लॉग में अब इंडेक्स जेएस में कुछ रन करूंगा, तो यहाँ कंसोल लॉग में मैं कुछ भी हाय हेलो ऐसा कुछ प्रिंट कर सकता हूँ। उसके बाद हम सेव कर देंगे और देखेंगे कि इस फाइल को चलाया कैसे जा सकता है। तो इसके लिए आपको टर्मिनल ओपन करना पड़ेगा। टर्मिनल में आप कमांड डालोगे नोड इंडेक्स जेएस, तो नोड environment में ये कंपाइल हो जाएगा। तो हेलो यहाँ पे प्रिंट हो रहा है कंसोल की वजह से। आप npm start भी लिख सकते हो जो स्टैंडर्ड है, पर उसके लिए आपको एक स्टार्ट स्क्रिप्ट बनानी पड़ेगी। शुरू में ये स्क्रिप्ट है नहीं, तो आप देख रहे हो स्क्रिप्ट सेक्शन में केवल टेस्ट स्क्रिप्ट बनी हुई है। तो आप पैकेज जेसन में जाके एक स्टार्ट स्क्रिप्ट बना सकते हो। तो आपको यहाँ पे स्टार्ट लिखना होगा, इसका कोई और नाम आप नहीं दे सकते, एक रिजर्व कीवर्ड है, तो स्टार्ट लिखना होगा और इसमें आप नोड और इंडेक्स जेएस जो भी आपका कमांड आप देना चाहते हो वो एक स्ट्रिंग में दे दोगे और कॉमा से ये जेसन को आप कंप्लीट कर सकते हो। फिर सेव कर दोगे इस फाइल को। अब आप npm start कमांड भी यूज कर सकते हो।
तो इससे भी एग्जैक्टली आपका सर्वर रन होगा और हेलो प्रिंट हो जाएगा। तो अभी ये कोई सर्वर नहीं है, ये जस्ट एक जावास्क्रिप्ट फाइल है जो आपने रन की। सर्वर एक्चुअली एक एंडलेस प्रोग्राम होता है जो चलता रहता है। बाद में हम देखेंगे कि इसी फाइल में हम एक वेब सर्वर भी क्रिएट करेंगे। तो ये है एक नॉर्मल सेटअप जिसमें आप देख सकते हो कि कैसे हमने नोड का फर्स्ट फाइल रन करके देखा है। अब नेक्स्ट हम NPM से इंस्टॉल करेंगे कुछ पैकेजेस। तो जैसे NPM install Express एक लाइब्रेरी है, तो Express लाइब्रेरी को इंस्टॉल करने के लिए NPM install और फिर लाइब्रेरी का नाम आपको पुट करना है। तो लाइब्रेरी का नाम एकदम करेक्ट होना चाहिए, उसी से वो इंटरनेट से डाउनलोड होगी। तो इन चीज़ों को हम डिपेंडेंसी बोलते हैं नोड प्रोजेक्ट्स में। आप जब इसको डाउनलोड कर लोगे तो यहाँ देखोगे Package.json में एक डिपेंडेंसीज करके एक जेसन आ गया जिसके अंदर Express और उसका वर्जन लिखा हुआ है जो अभी अभी आपने डाउनलोड किए। तो डिपेंडेंसी सेक्शन काफी इंपॉर्टेंट है किसी भी नोड प्रोजेक्ट के लिए। वहां से आप चेक कर सकते हो कि कौन कौन सी लाइब्रेरी इंस्टॉल्ड है आपके प्रोजेक्ट पे और आपका प्रोजेक्ट किस किस लाइब्रेरी पे डिपेंडेंट है। तो ये लाइब्रेरीज आपको स्टोर करने की जरूरत नहीं है, इवन Package.json से आप वापस से लाइब्रेरी जनरेट कर सकते हो। एक और NPM install करके हम पैकेज यूज करेंगे। तो मैं मंगूज इंस्टॉल करता हूँ। ये सब हम बाद में यूज़ करने वाले हैं, पर अभी के लिए हम इसको इंस्टॉल करके देखते हैं कि Package.json में ये कैसे दिखाई देगा। तो NPM install मैं कर रहा हूँ, तो आप देखोगे ये चीज़ भी इंस्टॉल हो जाएगी और यहाँ पे Package.json में एज ए डिपेंडेंसी दिखेगी। तो एक्चुअल लाइब्रेरी कहाँ पे इंस्टॉल हो रही है, वो नोड मॉड्यूल से एक फोल्डर में हो रही है, पर डिपेंडेंसीज Package.json में यहाँ दिखाई देंगी। तो अगर हम केवल नोड टाइप करते हैं अपने टर्मिनल में तो नोड का एक इंटरेक्टिव environment खुल जाता है जिसको हम REPL बोलते हैं। इसमें आप जावास्क्रिप्ट का एक इंटरप्रेटर देख सकते हो। तो नोड में आप कुछ भी टाइप करोगे, कोई भी जावास्क्रिप्ट स्टेटमेंट लिखोगे तो वो डायरेक्टली इंटरप्रेट होगा लाइन बाय लाइन। तो जैसे मैं कंसोल लॉग लिखता हूँ, तो कंसोल लॉग वैसे इसमें लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि अपने आप ही ये दो बार प्रिंट हो रहा है, क्योंकि जैसे यहाँ एक बार कंसोल लॉग और फिर कंसोल लॉग का जो रिटर्न है वो अपने आप प्रिंट हो जाता है। तो आपको केवल हेलो स्ट्रिंग भी लिख सकते थे। जैसे अब मैं कुछ वेरिएबल्स डिक्लेयर करता हूँ, जैसे var a equal to five, तो अनडिफाइंड आया, वो इस स्टेटमेंट का रिटर्न है, ए का रिटर्न है फाइव, तो ए आप सीधे लिख सकते हो, कंसोल में लिखने की जरूरत नहीं है। ऐसे ही अगर आप कोई फंक्शन डिक्लेयर कर रहे हो तो वो भी लिख सकते हो। तो ये environment वैसे कॉम्प्लिकेटेड कोड के लिए नहीं है, बट एक लाइन में आप जितनी चीजें लिख सकते हो तो उसको आप यहाँ पे टेस्ट कर सकते हो। एक तरह से एक प्लेग्राउंड है जहाँ पे आप चीजें टेस्ट कर सकते हो नोड environment की। तो ये एक फंक्शन मैं लिख रहा हूँ जिसमें आप कंसोल लॉग कर रहे हो एक सिंपल सा टेक्स्ट जो आप आर्ग्यूमेंट की तरह दोगे। तो इस फंक्शन की डेफिनेशन मैं एंटर कर देता हूँ, ये कुछ रिटर्न नहीं कर रहा फंक्शन की डेफिनेशन एटलीस्ट। फिर से हाई मैं लिखता हूँ तो यहाँ पे हाई और अनडिफाइंड आ जाता है। तो हाई तो आपने कंसोल में प्रिंट किया है और अनडिफाइंड इस फंक्शन की रिटर्न वैल्यू है जो कि अनडिफाइंड है। यहाँ पे आपने कुछ रिटर्न दिया नहीं था, वरना वो चीज यहाँ पे रिटर्न हो जाती। इसके अलावा भी आप काफी कुछ चीजें जैसे प्रोसेस environment वेरिएबल जो हम बाद में देखेंगे, और भी ऐसे नोड के अंदर जो वेरिएबल्स है उनको यहाँ पे चेक कर सकते हो, टेस्ट कर सकते हो अपने कोड को लाइन बाई लाइन। यहाँ पे जैसे मैं कुछ लिख रहा हूँ b equal to seven, a plus b, ये सब चीजें मैं छोटा छोटा एरिथमेटिक टेस्ट भी यहाँ पे कर सकता हूँ। तो ये environment काफी कुछ वैसा ही है जैसा कंसोल लॉग था। इसको फिर आप एग्जिट कर सकते हो कंट्रोल सी दबा के।
तो इस चैनल पे हम देखते हैं इंटरेस्टिंग कोड कॉन्सेप्ट्स और उनके एग्जाम्पल कोड्स। अगर आप और ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।